गुल्बरगा शहर में अभी 20 बच्चों का जख्म नहीं भरा था और एक बच्चे का जख्म यहां पर शुरू हुआ है यह बहुत ही शर्म की बात है कि उसके बावजूद भी आज भी गुल्बरगा की शहर के अवाम और elected representative खामोश और मीन सो रहे हैं यह बहुत ही शर्म की बात है जन कुटों के जुंड ने 20 बच्चों के अपर जो हमला किया था एक मेहना पहले आज फिर लगातार हर दिन रिपोर्ट हो रहा है कि एक फलाना बच्चे को फलाना एरे के अंदर कुटों ने काटा है उसके बाव बावजूद भी अवाम सो रही है elected representative जो लोग जीत कर आईवानों में गये हैं कॉर्परेटर्स हैं यमेले हैं डिस्टिक इंचार्ज मिनिस्टर हैं मेंबर अफ पार्लेमिंट हैं कॉर्परेशन हैं डिस्टी हैं डेपूटी कमिश्टर हैं ये तमाम इदारे खामोश नीन सो रहे हैं ये क्यों ऐसा हो रहा है क्योंके हम लोग खामोश हैं हमारे तो आज अवान के अंदर बेदारी होने के बावजूद भी सोशल मीडिया के जरीए से तमाम जरीए से बेदारी मुहिया होने के बावजूद भी फिर भी ऐसी खामोशी क्यों है समझ में नहीं आ रहा है 20 बच्चों के अपर जो हमला हुआ एक एमेर्जेंसी की तरह जो ऑस्पिटल है वहाँ पर एक एमेर्जेंसी की तरह हालात हो गई थी जिन बच्चे तडप रहे थे दर्द से और माबाब पिल पिला कर रो रहे थे उसके बावजूद भी उनके आसों को पोचने वाला कोई नहीं था वहाँ पर हम लोग जाकर एस्टी पे के जानिब से जाकर वहाँ पर डिस्टिक सर्जन को बात किये हो डॉक्टर्स को बात किये तो उसके बावजूद भी वहाँ पर एक इंजेक्शन मौजूद नहीं था बच्चों को देने के लिए प्राइविट से इंजेक्शन मगा कर देना पड़ा बच्चों को तो ऐसी एक हालत हमारे पास है जहां पर एमेर्जेंसी केसस को हैंडल नहीं कर सकते उसके बावजूद भी आज भी गुलबरगा कॉर्परेशन के कुट्टे आंखास सिटी में फिर रहे हैं क्यों हम लोग खामोश हैं देखिए हाल 11 तारीक को जो रिपोर्ट हुआ कि एक बच्चे को मासुम बच्चे को कुट्टों ने काटा उसके बाद लगातार एक के बाद एक एक बाद रात में भी हम देखते हैं कहां हर जगा जुन्ड बनाकर कुट्टे खड़े हुए हैं उसके बावजद भी हम लोग खामोश हैं डिस्टिक एड्मिनिस्टेशन खामोश है और गुलबरगा कॉर्परेशन कमिश्टर साहाब इनको तो शर्म आनी चाहिए ये खुद अपनी जवान से आप ही के न्यूस चैनल में बोलते हैं कि पांच हजार से ज्यादा कुट्टे जो जंगली कुट्टे फिर रहे हैं उसके अंदर सिर्फ हम दो से तीन सो कुट्टों को पकड़ने में कामिया हुए है ये बहुत ही शर्म की बात है और उसके बाद हम लोग ये अलेक्टेड रिप्रेजेंटिटिव के सामने ये बात रखते हैं ये स्डिपाई की जानिव से दो तीन प्रोटेस्ट हुए हैं इसके तालुक से कुट्टे काटने से पहले हम लोग मेमरेंडम दे रहे हैं उसके बावजूद भी गुलबर का कॉर्परेशन और डिश्टिक अडिमिनिशिशन सोया हुआ है ये बहुत ही शर्म की बात है और ऐसा अगर हम सवाल पूछते हैं तो ये लोग ये कहते हैं कि हम केरला से एक टीन को बुलाए हैं क्यों काम नहीं हो रहा है उसके अपर कहां पर है केरला की टीम आपकी आपने 15-20 दिन पहले आपने कहा था खुद Health Oficer ने ये कहा था केरला से टीम आ रही है ये ही रिंग रोड के प्रोटेश में कहा था कहा हैं आपकी केरला की टीम वो कुटे जो काट रहे हैं, वो ही कुटे गलियों में फिर रहे हैं, उसके मावजूद भी हम लोग खामोश हैं, ये बहुत ही शर्म की बास है, आज इन गरीब बच्चों के उपर जो हमले हो रहे हैं, जो गरीब बच्चें जो सरकारी स्कूल में पढ़ते हैं, जिनके पास इलाज करने के लिए एक उर्पया भी नहीं है, ऐसे लोग जो आटो चलाने वाला उनका बाप है, और माँ घरों का काम करती है, ऐसे बच्चों को कुटे काट रहे हैं, तो इसके मुआवजा, गुलबर्गा कॉर्परेशन और डिस्टिक अड्मिनिस्रेशन कितना लगा रह एक मासूम बच्चे जो जान अपनी गवा रहा है, उसको 20,000 रपे आप लोग दे रहे हैं, चार बच्चे सीरियस हुए, यहाँ गुलबर्गा डिस्टिक के अंदर कोई इलाज उनका नहीं हो रहा था, ऐसे बच्चों को मुंबई और शोलापूर को भेजने भेजना खरचाया, मालूम है आपको 60-70,000 रपे इन लोगों को खरचाया है, उसके बावजुद भी गुलबर्गा कॉर्परेशन खामोश खड़ा है, और यहाँ पर यम्मेले मेडम, आप तो सिर्फ ये रिबिन काटने में लगे हैं, ओपनिंस जाने में लगे हैं, लेकिन मसाईल क को हल करने में कोई काम नहीं कर रहा, कॉर्परेटर सिर्फ ये मेर के अलेक्शन के अंदर दिखे, उसके बाद आज तक कॉर्परेटर में जी बी मीटिंग भी नहीं हुई, कोई आफिशल कॉल फॉर ने हुआ, इतना सीरेस इश्यू, एक अलार्मिंग इश्यू है गुलबर में जाकर बेटे हैं, और डिस्ट्रिक इंचार्ज मिनिस्टर साब का ये हालात है, कब भी फोन लोगों बेंगलूर में है साब, दूसरे कौन है, गुलबरगे को कौन चला रहा है, गुलबरगे के इश्यू उसके पर कौन बात कर रहा है, सिर्फ 20-20,000 पर चेक देने से मसल प्लास्टिक का इश्यू ही लोग लाए है, और प्लास्टिक के इश्यू को ये लोग लिखा कर, मैं इनसे पूछना चाहता हूं, प्लास्टिक जब बैन है, तो आपके लिडरों के बैनर स्टिम्मा पूरी से लेकर कौर्परेशन सरकल तक क्यों लग रहा है, ये मेरा सबसे सबसे बड़ा सवाल है, आप लोग प्लास्टिक बैन है बुलकर कहते हैं, और जाकर प्लास्टिक के कमपेणियों में छापा मार कर, टनों से प्लास्टिक उठाते हैं, उसके बाद वो प्लास्टिक कहा जाती है, ये सबसे बड़ा सवाल या निशान है, कॉर्परेशन पर सब करना यह जो इशू को करना डइवर्ट करना डैवर्ट करना डैवर्ट करके अपनी दाल गलाने का काम कर रहें इसके अलावा कोई काम यह लोग कर रहे हैं यह लोग समझे हैं कि इस इश्यू को ठंडा करने के लिए अवाम भी सवाल नहीं उठा रहे हैं और अवाम से भी मैं नाराज की इजहार करता हूं कि अवाम भी सोई हुई है अवाम जब तक तक तुमारे खुद के बच्चों को पुत्ते नहीं काटेंगे आपके दिल में वो रहम और वो करम वो नहीं जागेगा ऐसा मुझे लगता है क्यूंकि गुलबरगा के अंदर जिन बच्चों को काटा है वो बच्चे हैं सुनिया गांधी कालोनी के, जमजम कालोनी के, मिलत नगर के, आजदपुर रोड के, और यतिम खाने के, ऐसी एरिया जहां पर बिल्डिंग्स हैं, वहां पर ये कुद्दे काटेंगे, तब आप लोगों को होशा आएगा, तब आप लोग इसके बारे में आवाज उठाएंगे, मुझे ऐसा लगता है, और सोचल डेमोक्रिटिक पार्टी आफ इंडिया, यसडी पे हमेशा मजलूमों, घरीबों औ और हमेशा इनके साथ रहेगी, खंदे से खंदा मिलाकर साथ रहेगी, और हम लोग तीन से चार प्रोटेस इसके तालुक से किये हैं, लेकिन इस बार प्रोटेस पे प्रोटेस नहीं, इस बार बहुत बड़ा हम लोग एक मुमेंट ही चलेंगे, गुलबर का कॉर्परेशन, elected representatives के खिलाब ये जितने भी corporators जीत कर जाकर बैटे हैं ये नाहिल हैं ये लोग महाँ पर corporator बनने के खाबिल भी नहीं हैं सिर्फ ये लोग corporator नाम के हैं और अपनी नाम अपना बड़े-बड़े posters अपने बड़े-बड़े banners लगाने के सिवा कोई काम नहीं करते और एक सवाल मेरा ये है जो लोग election contest करने के लिए आये थे यम्मेले election के अंदर यम्मेले election के बाद कौन सा इसा साथ सून गया जो पूरे नौजवान youths joining with JDS, youths joining with YMIM, youths joining with different different congress leaders, बहुत चला, कहां हैं ये लोग, खौम की खिजमत अब नहीं है क्या, आपको अपोजिशन को रूल नहीं है क्या, अब आपको यहां पर जब गुलबरगे के अंदर, एक आज भी government hospital में मरता तो 10 ML candidate आकर ठहर रहे थे, अब 10 लोग मरे तो भी एक जना आने के लिए तैयार भी है, क्या बात है, सब लोग खामोश है, का है, तो अवाम भी हमारी गुलबरगे के अवाम को भी यह सबजना चाहिए, कि कौन वाख़ई politics, सही politics, positive politics कर रहा है, और कौन negative और opportunist है ये भी मालूम करना बहुत जरूरी है